श्रीलंका के खिलाफ कोलकाता टेस्ट की दूसरी पारी में धमाकेदार नाबाज शतक लगाने वाले टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली, ICC द्वारा जारी ताजा टेस्ट रैंकिंग में बल्ले बार्जों की सूची में पांचवे स्थान पर पहुँच गए हैं कोहली ने इडन गार्डन्स पर पहले टेस्ट के पांच में वह अंतिम दिन अपने इंटरनाशनल करियर का पचासवा शतक जड़ा, उन्होंने 119 गेंदों में 104 रन बनाए, कोहली के शतक की बदौलत टीम इंडिया ने अपनी दूसरी पारी आटफिकेट पर 352 रन के स्कोर प का लक्षे रखा, कोहली ने ऑस्ट्रेलिया के उपनर डेविड वॉनर को पीछे चोड़ते हुए पांचवा स्थान हासिल किया, वैसे वन दे और चीडट इंटरनाशनल रैंकिंग में कोहली नंबर एक पर काबिज हैं, अब गुरुवार से इशेज सीरी चुरू होना है औ और अगर वॉनर अच्छा प्रदर्शन करने में कामियाब रहे तो वो कोहली को पीछे चोड़ देंगे। ऐसे में जड़ेजा के पास एक बार फिर शीर्ष स्थान पर पहुँचने का मौका रहेगा। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज भुव ने श्वर कुमार को आठ स्थान का फायदा हुआ है और उन्होंने अपने करियर की सरवश्वेष्ट रैंकिंग हासिल की। कोलकाता टेस्ट के मैन आफ दे मैच भुवी अब ICC टेस्ट रैंकिंग के गेंदबाजों की लिस्ट में 29 वे स्थान पर पहुँच गए हैं। टीम इंडिया की बंगाल एक्सप्रेस मोहमद शमी को भी कोलकाता टेस्ट में शांदार गेंदबाजी का फायदा मिला और वो एक स्थान के फायदे के साथ 18 वे स्थान पर पहुँच गए हैं।